पर आज रेडार पर इस पर एक नसर डाल लेते हैं लेकिन पहले पोर्टफोलियो इसका भी जायजा ले लेते हैं एक तो आप लेकर आईएगा रूपक का पोर्टफोलियो पहले किन-किन स्टॉक्स का फायदा इनके हाथ लगा कल से आज में वो पहले एक तो कल के टॉप ट्रेड़िट काउंटर्स में रूपक का अपोलो टायर था जो करीब धाई पसंत के रिटर्स दिने में काम्या वहाँ पर इन्होंने प्रॉफिट बान लिया एक्जिट किया हुड को के ट्रेड को अन्फॉचनेटली हुड को आज चला है वैसे इनका टागेट था 61 का और हिताची एनरजी मॉयल के ट्रेड के साथ ये फिलहाल अभी भी पॉजिशन को होल करें कल ये दो ट्रेड दरहसल आए थे तो आज नया क्या जोड़ेंगे बताईएगा रूपक जी मेरा पहला ट्रेड रहेगा मैंस्गा उपक ट्रेड निए इक इस बाद इस बार भी इस बार भी इस बार बीड़ेशन बनाया डेडी चार्ट में और ब्रेक आउट भी दिया तो मुझे लगता है कि 1050 का फॉज जा सकता है एक दो दीन में और नीचे एक स्टॉपलस में करना रहेगा वो 870 का स्टॉपलस और 1050 का टागिट रहेगा मजगाओ डॉक तेजी वाला ट्रेड आज इसमें अच्री खासी मोमेंटम देखने को मली हैं तेजी की शुरुवात दरसल आई हुई थी आपके कोची शिप्याड में और फिर फॉलो थू आया मजगाओ 1050 के ल रहे उस पुटिक्लर सौदे को लेकिन आज सुभा में रालिस और डेल्टा कॉप से प्रॉफिट बांध लिया है इन्होंने मेरे ख्याल में यह पहले ही हो चुका होगा तो आप बताईए अब समेत नया ट्रेड कहां पर जोडेंगे सब्सक्राइब करेंगे यहां पर जो एडिशन होगा यहां पर जीमर इंफरा यहां पर अच्छा लग रहा है यह स्टॉक एक स्टेडी मुवर रिसेंटली रहा है आज उसने जो उसके मल्टीमन ब्रेक आउट है इंपॉर्टन लेवर से वहां से ब्रेक आउट कंफर्म किया तो मैं लगता है कि जीमर अट लीश्ट यहां से आट से दस तके की मूव दो हपतों में यहां से कंटिन्यू कर सकता है तो इसलिए जीमर इंफ्रा बाय करने के हम सला देंगे यहां पर 40.40 का स्टॉप लॉस होगा और 46.5 का इसका इमिडिट टागेट रहेगा ओके तो यह फिलहाल आपके लिए जीमर इंफ्रा का एक ट्रेड आ रहा है स्टॉप आपके सामने 42.40 के आसपास ट्रेड करता हुआ 46.50 के लिएक मौका इसमें तेजी का पकड़ा है समित ने और 40.40 का आप स्टॉप लॉस लगाएंगे यह एक बाई साइड का ट्रेड इंफ्रा कंपनियों में आज कल फिर से इंट्रेस लॉटता हुआ अमोल का पोर्टफोलियो आपकी स्क्रीन पर अबाएगा अमोल के पोर्टफोलियो में आप ध्यान दीजेगा तो एक तो आवनीव सुपरमाट होल्ड कर रहे है शोभा में इन्होंने एक्जिट कर लिया और इनका कल का आवनीव सुपरमाट 1% के रिटरंस कमा कर गया है तो बताईया मोल नया क्या जोड रहे हैं पिसी अच्छा लग रहा है